26 कंट्रीज मैंने ट्रैवल किया है and all of them have been after I became a chartered accountant. बचपन का एक सपना था जो पूरा हुआ चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने के बाद। इस वीडियो के अंदर मैं जरा आप लोगों को थोड़ा सा इमोशनल शेयर कर देता हूं कि क्या हुआ, कैसे हुआ, क्या सपना था। एंड I know आप लोगों के भी बहुत सारे सपने हैं जो आप शायद वेट कर रहे हो सीए बनने का, एंड सीए बनने के बाद आप उस सपने को पूरा होता हुआ देखना चाहते हो। एंड मैं इस वीडियो के थ्रू सिर्फ एक पॉसिबिलिटी बताना चाहता हूं कि the heights that can be achieved after becoming a chartered accountant, specially अगर आप Middle class से हो, पैसे थोड़े कम हैं, आपको नहीं पता कि कैसे आप लोग अपने सपने पूरे कर पाओगे। क्या सीए बनने के बाद सपने पूरे होंगे भी या सिर्फ एक you know disappointment होगी। इस छोटे से वीडियो को आप देख लेना, एंड तक देखना, और जो लोग एंड तक पहुंचे उन लोगों के लिए मैंने एक छोटा सा अपडेट भी दिया है, न्यूज भी दिया है। उसके साथ साथ जो लोग एंड तक पहुंचे वो मुझे अपना सपना जो है नीचे कमेंट करके बताना कि what is right now your biggest dream after you become a chartered accountant, या फिर आप लाइफ में क्या करना चाहते हो। Dreams keep evolving, dreams keep changing, लेकिन आज की तारीख में जो आपका सबसे बड़ा सपना है वो मुझे कमेंट करके बताना, but only if you reach till the end of the video. Cheating मत करना, अपने आप से चीटिंग मत करना, मुझसे तो करना ही मत बिल्कुल भी, क्या ही करोगे करके। तो मेरा क्या था ना, when I was growing up, जब छोटा था, स्कूल में था, तो मेरे फादर जो है वो काफी ट्रैवल करते थे वर्क रिलेटेड और प्लेन्स में जाते थे। एंड आज से 25-30 साल पहले जब प्लेन्स बहुत अनकॉमन थे, मतलब खाली जेट एयरवेज, एयर इंडिया हुआ करती थी और एक आधी इधर उधर कोई एयरलाइन थी। और जब भी फादर जाते थे वो बहुत एक बड़ा इवेंट बन जाता था कि अरे प्लेन में ट्रैवल कर रहे हैं। एंड पूरी फैमिली में he was the only one who would travel in planes. And तब ऐसा लगता था, और एयरपोर्ट घर के पास था हमारे, काफ़ी हैदराबाद में पीछे ही था इनफैक्ट, और मेरे घर से प्लेन्स दिखती थी। एंड वहाँ पर दिन में 2 या 3 प्लेन्स ही होती थी, तो I would know that my father is sitting in this plane when it would take off. And जब लैंड कर रही होती थी तो मुझे पता होता था कि हाँ पापा इसी प्लेन में आ रहे हैं वापस। एयरपोर्ट रिसीव करने जाया करते थे ऑलमोस्ट हर टाइम कि वो एक प्लेन की झलक दिख जाए। एक सपना था, एक क्रेज था, एक, एक मतलब दिमाग में ऐसा जुनून था कि कभी जिंदगी में एक बार प्लेन में बैठ जाए, लेकिन पैसे नहीं थे प्लेन में बैठने के लिए। उस टाइम टिकट होती थी 8-10 हजार रुपए की, एंड यू कैन इमेजिन उस टाइम पर 10,000 रुपए आज भी बहुत महंगा लगता है, 10,000 रुपए आज से 20 साल पहले तो it was atrocious. Suit वूट पहन के जाया करते थे लोग प्लेन में, एंड पापा फिर आते थे तो पूरे चॉकलेट्स लेके आते थे, ऐसा यू नो 7-8 chocolates, and we would look forward की चॉकलेट्स आएंगे। वो प्लेन में क्रीमर मिलता था, जो मिल्क पाउडर आता है वो लेके आएंगे, तो हम लोग एक्साइटमेंट रहता था। जिंदगी में पहली बार मुझे अभी भी याद है मौका मिला प्लेन में बैठने का। It was Air Sahara. I flew from Hyderabad to Calcutta. तो कैलकाटा वाले अगर कोई देख रहे हो तो थम्स अप कर दो। I flew from Hyderabad to Calcutta and I think ticket cost पड़ी थी उस टाइम 3,800 रुपये। एयर सहारा नया नया आया था तो सस्ते में मिल गई। एंड अभी गूजबम्स आ रहे हैं मेरे को the moment I even think of that first sight. I think भगवान ने प्लान करके रखा था कि जो फर्स्ट फ्लाइट होगी मेरी मोस्ट ब्यूटीफुल फ्लाइट होगी जिंदगी की। You won't believe it was a rainy day, बारिश हो रही थी, We took off, clouds थे एंड सिटी के बीच में था। पहले हैदराबाद में जो लोग रहते हैं, बेगमपेट एयरपोर्ट था right in the middle of the city, and मेरा घर जैसे मैंने बताया एकदम पास में था, एंड आसपास की सब जगह मैं बहुत अच्छे से जानता था। तो आई वाज वेरी एक्साइटेड कि ऊपर टेक ऑफ करेंगे तो नीचे सब कुछ दिखेगा, बट बारिश हो रही थी तो क्लाउड्स थे, तो थोड़ा सा टेंशन में था मैं। लेकिन प्लेन टेक ऑफ करती है, there was a rainbow, very beautiful rainbow, because sunlight आने लगी थी, थोड़ी थोड़ी बारिश भी हो रही थी। There was a rainbow and clouds थोड़े पैची हो गए थे जब तक हमने टेक ऑफ किया, यानी कि टेक ऑफ करके पहले पूरा मुझे नीचे का नज़ारा दिखा, फिर थोड़ा सा ऊपर जाते क्लाउड आया, लेकिन फिर वापस नज़ारा दिखा। And you won't believe when I saw towards the left side Tank Bund, जो यहाँ पर हुसैन सागर लेक है जिसको हम लोग टैंक बंड बोलते हैं, वो मुझे दिखा and I was stunned. Just look at the goosebumps, you know, सच बोल रहा हूँ, जो मेरी एक्साइटमेंट है, I don't know, you can maybe see in my voice, in my smile, in my eyes. I will probably never forget that moment till I die. शायद जब मरूंगा तो शायद हो सकता है that will be one of my flashback memories कि रेनबो है, पूरा सिटी मुझे दिख रहा है and I am spotting and telling पापा, अरे देखो पापा ये दिख रहा है, अरे देखो पापा वो दिख रहा है। Just like how maybe 5 year old, 6 year old could would do. Twelfth class में था मैं, यानी कि आई वुड हैव बीन 18 साल का या कुछ। उस टाइम पर मैं ये हरकतें कर रहा था, जो एक्साइटमेंट थी। उसके बाद ऑफकोर्स उस टाइम तक मैं सीए नहीं बना था। उसके बाद एक आधी बार फ्लाइट हुई, उसके बाद नहीं हुई। लेकिन जब मैं सीए बना उसके बाद और आज तक 12 साल होने को आए हैं मुझे। इनफैक्ट नवंबर 11 में मैंने एग्जाम दिया था, नवंबर 2011 में, एंड Jan 12 में, 2012 में रिजल्ट आ गया था, यानी कि 12 साल बस होने वाले हैं अभी। उसके बाद मैं शायद 100 बार बैठ चुका हूँ प्लेन में। एंड उसके बाद धीरे धीरे you know आपकी ड्रीम्स भी इवॉल्व होते जाते हैं। तो पहले इंडिया में जाना था, फिर फॉरेन का क्रेज था। Within one and half years of becoming a chartered accountant foreign भी गया मैं काम से, खुद के पैसों से नहीं, काम के लिए। उसके बाद तो मतलब भगवान ने फॉरेन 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 करते करते 26 कंट्रीज दिखा दिए। Recently I travel for the first time in my life in Emirates business class. पहले मैं एक बार एतिहाद के बिजनेस क्लास में गया था, बट एमिरेट्स के बिजनेस क्लास में जाने का जुनून अलग था, एक विश था, एक होप था। And very recently I got to travel in Emirates business class, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट थी। कैसे फ्री ऑफ कॉस्ट, क्या फ्री ऑफ कॉस्ट, वो कभी बताऊंगा मैं आप लोगों को। आप सब्सक्राइब करके रखो चैनल को एंड इस वीडियो को लाइक करके। बट वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट हो गई, तो ऐसा लगा कि भाई पहले जिंदगी में सोचा नहीं था कि प्लेन में बैठेंगे, चलो प्लेन में तो पापा ने बिठा दिया पहले, फिर सोचा नहीं कि और बैठेंगे, तो सीए करने के बाद काम की वजह से काफी घूमने लगे। फिर सोचा नहीं कि इससे ज्यादा भी कुछ होगा कि इंटरनेशनल बैठेंगे, क्या इंटरनेशनल भी बैठ गए। फिर नहीं सोचा था कि इंटरनेशनल इकोनॉमी में जा रहे हैं, बिजनेस क्लास दिखते हुए जा रहे हैं, बिजनेस क्लास बैठ पाएंगे क्या, बिजनेस क्लास भी बिठा दिया। अब फर्स्ट क्लास बाकी है और एतिहाद में एक बड़ा सा रेसिडेंस होता है वो बाकी है।
शायद वो भी बिठा दें। And all of this has been possible because I became a chartered accountant. I don't know अगर चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं बनता तो मैं क्या कर रहा होता, क्या ये पॉसिबल होता या नहीं होता। मुझे जब खुद को सेल्फ मोटिवेशन चाहिए होती है ना, मैं यही स्टोरी बताता हूँ कि भाई देख कहाँ से कहाँ पहुंच गया, and there is no better thing for you in your life. मेरे लिए मैं इसमें खुश हूँ। आप बोलोगे सर अरे लोग तो कहाँ से कहाँ पहुंच गए, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स या एमबीएस या ये या वो, दस हजार करोड़ की कंपनी चला रहे हैं, प्राइवेट जेट में जा रहे हैं, कर रहे होंगे भाई। मैं इसमें खुश हूँ, मैं इसमें अपनी खुशी ढूंढ चुका हूँ and I am proud of myself and I am proud of the course that I have done. ठीक है, हो सकता है मैं शायद एमबीए करके पचास हजार करोड़ की कंपनी का मालिक होता, हो सकता है, नहीं हूँ। So I am not going to think कि अरे वो भी तो हो सकता था, वो भी तो हो सकता है, अरे अभी तक तो मैं प्रधानमंत्री भी बन जाता इंडिया का, हो सकता है ना, नहीं हुआ ना। तो मेरी एस्पिरेशन जो थी उससे ज्यादा मैंने किया है because of this course, and अभी भी कर रहा हूं भगवान की दया से। तो उस बात की मुझे खुशी है एंड उस बात का मुझे गर्व भी है, घमंड नहीं है, गर्व है। That's why keep sharing this video. जो आप लोग यहां तक पहुंचे हो ना, आप लोग वो हैंडफुल ऑफ स्टूडेंट्स हो जो मेरी इमोशन को फील कर सकते हैं, क्योंकि आपके अंदर भी वो इमोशन है, क्योंकि आप भी शायद एक सपना देख रहे हो कि हम लोगों को भी जिंदगी में कुछ अचीव करना है। एंड अब जो यहां तक पहुंच गया है वो मुझे कमेंट करके बताए आपका सबसे डियरेस्ट सपना क्या है। And I am pretty sure अगर आप मोटिवेशन लेकर हार्डवर्क करोगे ना, अगर बाकी सब डिस्ट्रैक्शन को साइड में हटाकर कुछ महीनों के लिए या कुछ सालों के लिए फोकस कर लोगे अच्छा चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने के लिए, अच्छी आर्टिकलशिप करके, अच्छी मेहनत करके, अच्छा एक्सपीरियंस लेके, अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स करके, अच्छा नॉलेज लेकर आप एक चार्टर्ड अकाउंटेंट बन गए, उसके बाद करियर चॉइसेस अच्छी किए, उसके बाद आपको कोई नहीं रोक सकता, डेफिनेटली नहीं। सी, अब आप बोलोगे सर बहुत कुछ अच्छा करना पड़ेगा, ऑब्वियसली अच्छा करना पड़ेगा भैया, हर स्टेप पे आपको संभल के चलते रहना पड़ेगा, लेकिन ये कोर्स आपको एम्पावर करेगा, ये कोर्स आपको अपॉर्चुनिटी देगा, ऑप्शन देगा अच्छा करके आगे बढ़ने के लिए। अब आप करते हो या नहीं करते हो वो थोड़ा सा तो आपके ऊपर भी, एंड ऑफकोर्स थोड़ी बहुत किस्मत भी लग जाती है, थोड़ी बहुत नॉलेज भी लग जाती है, थोड़ी बहुत मेंटरशिप, गाइडेंस ये सब भी लग जाती है। वो सब का मर्जर होगा जब आप चाहोगे ऐसा करना। तो just don't sit and day dream कि हाँ काश ये हो जाए, काश ये हो जाए। अरे ये देखो सर Instagram पे, अच्छा कौन लोग Instagram पे फॉलो करते हो मुझे? फोर लाख सेवेंटी थाउजेंड फॉलोअर्स हो गए। ट्रैवल पेज है, सिर्फ ट्रैवल के रील्स डालता हूं मैं। प्लीज जाकर यूट्यूब पर तो travel with AB channel है, फॉलो करना। और ये बिजनेस क्लास वाली वीडियो भी मैंने रिसेंटली डाली है, प्लीज देखना उसको। एक तो CA students में थोड़ा सा डिमोटिवेट हो जाता हूं, आप लोग एक्स्ट्रा कुछ सपोर्ट करते ही नहीं, बाकी लोग आते हैं, देखते हैं, कमेंट करते हैं, लेकिन आप लोग सिर्फ अपना सीए का वीडियो देखेंगे, बंद करके चले जाएंगे, बोलेंगे हमारे पास टाइम नहीं है। क्यों टाइम नहीं है? अभी तो रिजल्ट्स भी नहीं है, एग्जाम्स भी नहीं है। क्या आपके पास दिन में दस पंद्रह मिनट टाइम नहीं है? क्योंकि उससे सिर्फ मेरा व्यूज नहीं बढ़ते हैं, बट आपकी भी नॉलेज, आपकी भी understanding of different things, perspective बढ़ता है, मोटिवेशन मिलता है। So it's not just for me, it is also for you. तो जाओ ट्रैवल विद एबी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाओ, एंड मैं हफ्ते में एक आधा व्लॉग कभी डाल देता हूँ बड़ा वाला, उसको देखो, मजा आएगा, मोटिवेशन मिलेगा कि हाँ अगर ये बंदा चार्टेड अकाउंटेंट बन के पैसे नहीं थे, Middle class, lower middle class से आकर हार्डवर्क करके यहाँ तक पहुंच गया है, तो हम भी डेफिनेटली पहुंच सकते हैं, शायद नहीं, डेफिनेटली पहुंच सकते हैं। काफी सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं अच्छा सर आपने ये सब कैसे किया, फ्री में ट्रैवल कैसे किया, हमें बता दो। तो मैं master class एक ले रहा हूं Internal Audit की ऑन सेकेंड जनवरी नए साल में। नीचे लिंक में छोड़ रहा हूं कमेंट में, Internal Audit पे master class रहेगा कि क्या Internal Audit होता है, कैसे मुझे अपॉर्चुनिटीज मिले, कैसे आपको अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है ट्रैवल करने की, बिग फोर में, इंडस्ट्री में सैलरी कितनी होती है फ्रेशर्स की, and then over the years आप कितनी सैलरी कमा सकते हो, सब कुछ हम उस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आपके सब क्वेश्चंस भी लूंगा मैं, आंसर भी करूंगा। तो उसको फ्री में आप Enrol कर सकते हो, नीचे लिंक रहेगा कमेंट्स में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देखो एंड उसको Enrol करो, and we will discuss a lot of amazing fun filled things उस वाले सेशन में ऑन दिसंबर सेकेंड शाम को रखेंगे सेशन, टाइम डेट सब मिल जाएगा आपको नीचे लिंक के साथ। लेकिन ट्रैवल विद एबी पर जाकर आपको Subscribe करना है और नीचे कमेंट करना उन वीडियोस पे जाके कि yes sir we saw the full business class video, या जो भी दूसरा वीडियोस है कि we saw it and we are also inspired, we also want to do something like this. तब एक कनेक्ट बनेगा अपना। और I am definitely going to pray कि आपके सब सपने पूरे हों, कैसे भी सपने हो, जो भी सपने हो आपके सपने पूरे हो। आप भी हार्डवर्क करते रहिए। नीचे कमेंट करके मुझे बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया हो, थोड़े से मोटिवेट हुई हो तो लाइक कर दीजिएगा, उससे मुझे भी मोटिवेशन मिल जाएगी। Instagram Arihant Baid official, travel channel travel with AB, LinkedIn CA Arihant Baid, and नीचे यहाँ पर कमेंट्स तो आप कर ही सकते हो। इस चैनल को Subscribe करके वीडियो को लाइक कर देना। Thank you so much for watching, all the very best guys, take care.